नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। पहली बार इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अरविंद kejriwal का नाम लिया है शराब घोटाले मामले में। और जैसे ही प्रेस कॉन्फ्रेंस किया इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने और अरविंद kejriwal का नाम लिया, उसके बाद से तो आम आदमी पार्टी आतिशी मार लेना पूरी तरीके से चीखने लगी, चिल्लाने लगी कि अरे ऐसा कभी नहीं हुआ, ये हुआ, वो हुआ, तमाशा करने लगी पूरी तरीके से। पूरा आपको डेटा बताते हैं कि आखिर उनका स्टेटमेंट क्या था, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको यह बता दें कि ED ने एक बहुत बड़ा दावा कर दिया है अरविंद kejriwal को लेकर के शराब घोटाले मामले में। ED ने साफ तौर पे यह कहा है कि शराब नीति में फायदा पाने के लिए के कविता ने kejriwal और सिसोदिया के साथ मिलकर साजिश रची। इसके बदले साउथ लॉबी भी इसमें शामिल हुआ और साउथ लॉबी के साथ के कविता ने 100 करोड़ रुपए आम आदमी पार्टी को दिए, जिसमें kejriwal का भी नाम आया। और पहली बार इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने अरविंद kejriwal का नाम लिया है। इसके बाद से पूरी तरीके से आम आदमी पार्टी में हड़कंप मचने लगी, सन्नाटा पसर गया। और आपको यह भी मैं बता दूं कि ये जो शराब घोटाले का जो पैसा, जो फायदा पहुंचा, वो पैसा गोवा के चुनाव में, पंजाब के चुनाव में यूज हुआ है। और आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद kejriwal को इसका पूरा लाभ मिला है और ये लाभान्वित हैं। तो अब मामला ये आता है कि के कविता की गिरफ्तारी जो हुई है, ये सबसे बड़ा समस्या अरविंद kejriwal के लिए हो गया है। दोस्तों, शराब घोटाले में ये पूरी तरीके से फंस चुकी हैं। अगर इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने के कविता को ऑफर दिया कि जितना भी शराब घोटाले मामले में जो भी पोल पट्टी है, जिसका भी पोल पट्टी खोलना है खोल दो, सजा कम कर देंगे, सरकारी गवाह बन जाओ, तो उस हालत में अगर के कविता को यह लगा कि कॉम्प्रोमाइज अगर कर लेती हूं तो सजा कम हो जाएगा, चलो कानून की ही मदद करता हूं। kejriwal तो जब सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, manish sisodia हो गए, संजय सिंह हो गए, ये तमाम लोगों को जब ये राहत नहीं दिलवा पाया तो मुझे क्या दिलवाएगा, चलो कॉम्प्रोमाइज कर लेती हूं और ED के लिए सरकारी गवाह बन जाती हूं, सजा भी कम हो जाएगा। अगर जहां भी बीआरएस नेता के कविता ने अपना पाला बदला, अरविंद kejriwal नप जाएंगे।
दोस्तों, यहां पर ये सारी चीजें जो ED ने दावा किया है कि 100 करोड़ रुपए जो साउथ लॉबी के तरफ से अरविंद kejriwal को मिले हैं, ये ऑफिशियली स्टेटमेंट आया, ऑफिशियली बयान आया ED के तरफ से। और शराब घोटाले में मैं आपको बता दूं कि अब तक देश भर में 245 छापेमारी की गई है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के द्वारा और अब तक 15 लोगों की गिरफ्तारी भी हुई है। अब देखिए, यहां पर आपको यह भी बता दें कि बहुत बड़ा झटका अरविंद kejriwal के चट्टे बट्टे को मिल रहा है। manish sisodia जो कि फड़फड़ा रहे हैं, 25 मार्च को होली है और उसके पहले manish sisodia फड़फड़ा रहे हैं कि किसी तरीके से जमानत मिल जाए और कभी राउज एवेन्यू कोर्ट, कभी सुप्रीम कोर्ट, कभी दिल्ली हाई कोर्ट, तमाम जगहों के चक्कर काट रहे हैं। लेकिन 25 मार्च को दोस्तों होली है और इस 25 मार्च के पहले सिसोदिया चाह रहे हैं कि किसी तरीके से जमानत मिल जाए, लेकिन आज फिर से manish sisodia को झटका मिला और इनकी न्यायिक हिरासत बढ़ा दी गई, यानी 6 अप्रैल तक न्यायिक हिरासत फिर से बढ़ा दी गई है manish sisodia की। एक साल से ज्यादा हो गया, अभी तक ये शराब घोटाले मामले में गिरफ्तार हैं। 25 मार्च को होली है, यानी manish sisodia की इस बार होली जेल में ही मनेगी। अब यहां पे एक और बड़ी खबर आई दोस्तों कि मुझे ऐसा लगता है कि के कविता सच में कहीं ED के साथ कॉम्प्रोमाइज कर लें और सरकारी गवाह न बन जाए। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि जो ED के समन को चुनौती देने वाली याचिका थी, जो के कविता ने ED के समन को चुनौती देने वाली जो याचिका थी उसको वापस ले लिया है। अब सोचिए इसमें क्या-क्या बातें हो सकती हैं। अगर ED के समन को लेकर के चुनौती अगर दिया इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में तो उसको वापस ले लिया, इसका मतलब रुख बदलने वाला है और कहीं पाला बदलने वाली तो नहीं है के कविता। यह सवाल उत्पन्न हो रहा है और यह धीरे-धीरे साबित होता जा रहा है कि अरविंद kejriwal समन का नजरअंदाज करके ये और ज्यादा आरोपी और भ्रष्टाचारी खुद को साबित कर रहे हैं। kejriwal को अब तक 9 समन मिले हैं, लेकिन 18 बहाना भी अरविंद kejriwal ने बना दिया है दोस्तों। लेकिन अब बहाना नहीं चलेगा। आतिशी बार-बार ये कहती हैं कि कब से ED प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगी, जो ED ने दावा कर दिया कि 100 करोड़ रुपए kejriwal साउथ लॉबी से लेते हैं, के कविता से लेते हैं, तो उस पर आतिशी मार लेना चीखने लगती हैं, चिल्लाने लगती हैं कि अरे ED कब से प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस तो आम आदमी पार्टी करती है, बीजेपी करती है, कांग्रेस करती है।
ED कब से प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लगी, इस पे पूरी तरीके से आतिशी मार्लेना हंगामा करने लगती है। तो मैं उनको बता दूं कि जब हाई लेवल का केस होता है, हाई प्रोफाइल केस होता है, और जब देश में इसको लेकर के पूरी तरीके से हाइप क्रिएट हो जाती है, गोदी मीडिया कुछ कहती है, ये कुछ कहता है, आरोप प्रत्यारोप चलते रहता है, उस वक्त उस सिचुएशन में इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट को प्रेस कॉन्फ्रेंस रिलीज करना पड़ता है, क्योंकि ये पूरा मुद्दा राजनीति हो चुका है। दोस्तों, महाराष्ट्र में शाहरुख खान का बेटा आर्यन खान जब गिरफ्तार हुआ था, एनसीबी ने गिरफ्तार किया था, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने, एनसीबी के zonal head zonal director Sameer Wankhede ने जब गिरफ्तार किया था, तो यह मुद्दा कितना गर्म हुआ था। उस समय एनसीबी पल पल का अपडेट देती थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस रिलीज करती थी। तो जब समय आता है तो प्रेस कॉन्फ्रेंस रिलीज करना पड़ता है। इसमें आतिशी मार्लेना को इतना क्यों दिक्कत हो रहा है? लेकिन फिर भी समन का जवाब अरविंद kejriwal नहीं दे रहे हैं, जो खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दूसरों पे इल्जाम लगाते हैं और बार-बार ये कहते हैं कि आप हमारे ऊपर जांच करवाइए, जांच करवाइए, ये शराब घोटाला पूरी तरीके से फर्जी है। आज वही समन से भाग रहे हैं। मामला तो सोचनीय है। अब दोस्तों, छह महीने में अरविंद kejriwal को नौ बार समन मिला है, लेकिन 18 बार से ज्यादा ये बहाना बना चुके हैं। 21 मार्च को फिर से ED ने इनको समन करके बुलाया है शराब घोटाले मामले में। ये उस, उस 21 मार्च को भी ये कोई ना कोई बहाना ढूंढ लेंगे, लेकिन इस बार सुबह सुबह तड़के ही ED kejriwal के शीश महल में घुसने वाली है। यहां पे अरविंद kejriwal ED के समन की अवहेलना करके भारत की मान्यताओं को पूरी तरीके से ठोस पहुंचा रहे हैं, भारत के संवैधानिक ढांचे की मान्यताओं का अपमान कर रहे हैं। आपको यह भी बता दें कि kejriwal बार-बार हमेशा यह कहते हैं कि ED का समन गैर कानूनी है, लेकिन कोर्ट ये बार-बार कहते हैं कि समन का अपमान करना ये अपने आप में अपराध है। यानी सोच लीजिए कि अरविंद kejriwal कितने बड़े अपराधी हैं। अब आप क्या सोचते हैं इन तमाम मुद्दों पे अपने विचार व्यक्त कीजिएगा और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जो कीजिएगा। Thanks for watching my video. जय हिंद, सत्यमेव जयते।